Radhe radhe मित्रों, मैं ज्योति सिंह आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Kanha ladies care में। मित्रों, अपने इस video में मैं आपको बताऊंगी कि प्लेसेंटा के पोजीशन से आप अपने बच्चे का जेंडर कैसे पता लगा सकते हैं। पर सबसे पहले जान लेते हैं कि प्लेसेंटा होता क्या है। प्लेसेंटा का मतलब होता है अपरा, नाल या बीजंडासन। प्लेसेंटा पूरी प्रेगनेंसी के दौरान मां की बॉडी से ब्लड, ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स बेबी की बॉडी तक पहुंचाता है और बेबी की बॉडी से वेस्ट मटेरियल्स मां की बॉडी तक ट्रांसफ़र करता है। प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद फर्टिलाइज एग यूट्रस के वाल में जहां भी जाके चिपक जाता है वहीं प्लेसेंटा बन जाती है। और यूट्रस में प्लेसेंटा कहाँ बनती है उसके अकॉर्डिंग उसकी पोजीशन डिसाइड होती है। नॉर्मली सभी को प्लेसेंटा के दो से तीन पोजीशन के बारे में पता है, जिसे Anterior, Posterior और Lowlying plecenta कहते हैं। बट एक्चुअल में प्लेसेंटा के दो और पोजीशन होते हैं, Fundal और Lateral. मैंने प्लेसेंटा के सभी पोजीशन के बारे में अलग अलग डिटेल में video बनाया है, आप चाहें तो वॉच कर सकते हैं। यहाँ मैं आपके कई सारे डाउट क्लियर करने वाली हूँ, तो वीडियो एंड तक बिना स्किप किए देखिए। gender prediction की पुरानी मान्यताओं के बेस पर यह कहा जाता है कि बेटा माँ के गर्भ में उसकी पीठ की ओर मुँह किए रहता है, क्योंकि वो शर्म के मारे वजाइनल एरिया की ओर मुंह नहीं करता, और बेटी सामने की ओर मुंह किए हुए होती है। इसलिए लोग कहते हैं कि प्लेसेंटा Anterior हो तो बेटी, Posterior हो तो बेटा होता है। क्योंकि anterior प्लेसेंटा पेट की ओर बनती है तो बेबी का मुंह आगे की ओर, और पीठ की ओर यानी Posterior हो तो बेबी का मुंह पीछे की ओर होता है। और इस बात के बेस पर बेबी का जेंडर पहचाना जा सकता है, जबकि इसमें कोई लॉजिक नहीं है। अगर प्लेसेंटा यूट्रस में नीचे बनती है तो लो लेइंग, ऊपर बनती है तो fundal plecenta, और यूट्रस में लेफ्ट या राइट साइड बनती है तो लेफ्ट Lateral और राइट Lateral कहलाती है। कुछ लोग इस बेस पर जेंडर का अंदाज़ा लगाते हैं कि भगवान शिव के अर्धनारीश्वर रूप का लेफ्ट पार्ट फीमेल और राइट पार्ट मेल का है, तो गर्भ में पल रहा बेबी अगर लेफ्ट साइड मूव कर रहा हो तो लड़की, राइट साइड मूव कर रहा हो तो लड़का होता है। It means अगर प्लेसेंटा लेफ्ट Lateral होगा तो बेबी राइट साइड यानी बेटा होगा, और प्लेसेंटा राइट Lateral होगा तो बेटी। पर क्या सच में ऐसा पॉसिबल है कि प्लेसेंटा के बेस पर बेबी जेंडर गेस कर सकें? तो मेरी मानिए ये सब बेवकूफ़ी है। प्लेसेंटा आपके यूट्रस में कहाँ डेवलप होती है ये आपकी फिजिकल स्ट्रक्चर पर डिपेंड करता है। कई बार प्लेसेंटा का पोजीशन चेंज भी हो जाता है, जैसे अगर प्लेसेंटा पहले लो लेइंग है तो बाद में Anterior या Posterior भी हो सकता है, क्योंकि जैसे जैसे आपका यूट्रस फैलता है प्लेसेंटा भी इधर उधर हो सकता है। कई बार प्लेसेंटा Anterior से सीधे Posterior में भी चेंज हो जाता है।
इनफैक्ट मेरी दोनों प्रेगनेंसी की फर्स्ट ट्राइमेस्टर अल्ट्रासाउंड में प्लेसेंटा पहले Anterior और थर्ड ट्राइमेस्टर अल्ट्रासाउंड में Posterior आया। साथ ही मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं तो मेरे दोनों बच्चों का सेम प्लेसेंटा यानी Posterior प्लेसेंटा था और मुझे एक बेबी गर्ल और एक baby boy है। ये वीडियो बनाने का मेरा बस यही एम है कि अगर आपको लगता है कि plecentaposition से आप बेबी के जेंडर का पता लगा सकते हैं तो ये गलत है। जो लोग इस तरह की वीडियोस बनाते हैं कि प्लेसेंटा की इस पोजीशन में बेटा या बेटी होता है, उन्हें एक्चुअल में प्लेसेंटा के बारे में अच्छे से जानकारी तक नहीं होती कि प्लेसेंटा आखिर है क्या, प्लेसेंटा के कितने पार्ट होते हैं और इसका वर्क क्या है। बस ये पोजीशन बेटा का, वो पोजीशन बेटी का कह के चले जाएंगे और आप उनकी बातों को लेकर सोचते रह जाएंगे। ये वीडियो मैंने आपको अवेयर करने के लिए बनाया है, न कि क्यूरियोसिटी और फन के नाम पर आपकी भावनाओं से खिलवाड़ करने के लिए। इसलिए जेंडर की बातों पर ध्यान नहीं देते हुए आपकी प्रेगनेंसी एंजॉय कीजिए। आपके मन में बेटा या बेटी जिसकी भी इच्छा हो भगवान से प्रे कीजिए, वो आपकी ज़रूर सुनेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिले। धन्यवाद।